अस्सलाम वालेकुम Grade 4, how are you all? My name is Rida Khalid and I am going to teach you English. Students, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम लोग OPE का यानी ऑक्सफोर्ड प्रोग्रेसिव इंग्लिश बुक का यूनिट नंबर 12 कर रहे हैं। मैं आपको बता चुकी हूँ कि unit 12 का जो नाम है वो इतना इंटरेस्टिंग क्यों है। तो आज हम उसी इंटरेस्टिंग यूनिट के एक और लेसन के बारे में बात करने वाले हैं। तो बच्चों, ये वीडियो लेक्चर है लेसन नंबर 3 के बारे में। जी हाँ, आज हम Reading करने वाले हैं अपने इस इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में। तो चलिए आज के काम को स्टार्ट करते हैं। सो Grade 4, हमने यूनिट नंबर 12 के लेसन 1 में और लेसन 2 में vocabulary के मेन पार्ट्स को डिस्कस किया था। हमने देखा था grammar के जितने भी पोर्शंस थे इस यूनिट नंबर 12 के, उनको भी हम लेसन 1 और लेसन 2 में डिस्कस कर चुके हैं। आज हम बात करने वाले हैं बच्चों Reading के बारे में। आपको याद है ना, मैंने आपको बताया था कि lesson 3 में हम क्या करेंगे, Reading करेंगे। और कौन सी vocabulary हमने पढ़ी थी? बिल्कुल, हमने पढ़ी थी स्पोर्ट्स vocabulary, यानी स्पोर्ट्स के अंदर कौन से वर्ड्स, यानी गेम्स खेलते हुए कौन से ऐसे स्पेसिफिक वर्ड्स हैं जो यूज किए जाते हैं और स्पोर्ट्स इक्विपमेंट क्या क्या होता है। तो बच्चों, वो जो लेसन 1 में हमने वर्ड्स पढ़े थे ना स्पोर्ट्स से रिलेटेड, आज वही वर्ड्स हम यूज करके पढ़ने वाले हैं। ये स्टोरी, ये Reading का वो पार्ट जो हम आज करने वाले हैं वो किसके बारे में है? Getting behind the stumps by Tim Johnsons. So Tim साहब जो हैं ये अपने बारे में लिखते हैं। इन्होंने बताया है कि एक दफा मैं मैच खेलने लगा था। He was a cricketer, right? वो बहुत पैशनेटली क्रिकेट खेलते थे। तो क्या हुआ, एक टाइम पे he got really really hurt, really badly hurt, right? तो उस टाइम पे क्या हुआ था, उन्होंने अपनी इस स्टोरी में बच्चों हमें सब कुछ बताया है कि कैसे उनको वो चोट लगी, किस तरह उनका ट्रीटमेंट हुआ, किस तरह उनके कोच ने उनके साथ हमदर्दी करते हुए यानी सिंपैथी के साथ उनको एक दूसरा तरीका बताया जिससे वो क्या कर सकता था, वो उसी गेम का पार्ट बन सकता था। बट कैसे, एक बैट्समैन या बॉलर बन के नहीं, बल्कि वहां पर एज एन एम्पायर, यानी वहां खड़े होके वो क्या कर सकता था, वो एम्पायर बन सकता था। और उसके साथ एक बंदा यानी एक पर्सन जिसको रनर का नाम दिया गया है, वो रनर उसके साथ लगा दिया। ऑलराइट, इस स्टोरी के बारे में जो मजीद डिटेल्स है वो पढ़ने वाले हैं आप खुद ही। मैं आपको जो बताने वाली हूँ वो है पार्ट यहाँ से। Exercise number 1 says look at the pictures, listen and find the words and then listen and repeat. आपने क्या करना है, जो 4 वर्ड्स मैंने यहाँ लिखे हैं यही 4 वर्ड्स आपकी बुक पे इस पिक्चर के साथ आ रहे हैं। ऑलराइट, सो हर वर्ड के आगे उसकी पिक्चर बनी है। मैं इनको रीड करती हूँ, आप इसको क्या करें मेरे साथ, जैसा मैं यहाँ पढ़ रही हूँ आप अपनी बुक पे फिंगर के साथ इसको पॉइंट आउट करें और इन पिक्चर्स के नीचे जो नाम दिए गए हैं जो मैंने यहाँ लिखे हैं उनको डिक्टेट करें। All right, first word is a bowler. हमें पता है बॉलर क्या होता है, पिक्चर में भी आप देख रहे हैं। बॉलर क्या होता है? बॉलर वो बंदा है क्रिकेट टीम के अंदर जो बॉल कराता है। रिमेंबर, बॉलिंग होती है, बड़ी स्विंग के साथ बॉल कराते हैं, right? So that person is called a bowler, ठीक है। All right, next one, a batsman. Obviously हमें पता चल रहा है batsman, somebody who is what he is doing, उसके पास क्या है, एक बैट है और वो शॉट्स लगा रहा है। सो बॉल आ रहा है और आप शॉट लगा रहे हो, तो ये कौन कर रहा है? एक बैट्समैन कर रहा है। ऑलराइट, सो जो बैट के साथ वहां पर शॉट लगा रहे हैं उनको क्या कहते हैं जी? Batsman. Alright, wicket and wicket keeper. कल मैंने आपको बताया था लेसन नंबर 2 की वीडियो में, मैं आपको बता चुकी हूँ कि बेल्स और विकेट क्या होती हैं। वो जो लकड़ी की विकेट्स बनी होती है ना, आपको मैंने बताया था वो जो विकेट्स हैं और विकेट्स के ऊपर जो छोटी छोटी यहाँ पर आपने पीसेस देखे थे, वुडन पीसेस, ऑलराइट, सो उनको कहते हैं wicket. And the person who is basically standing there, वो शख्स जो वहां खड़ा होकर उनको सेव कर रहा है, उसको क्या कहते हैं? विकेट कीपर। ओके, चलें जी, ये भी पता चल गया हमें विकेट कौन सी होती है और विकेट कीपर कौन होता है। स्टंप, जब उस विकेट के ऊपर से वो बेल चली जाती है ना, जब वो हिट करता है बॉल आके, तो वो क्या होता है, उसको कहते हैं स्टंप। तो हमें पता चल गया कि स्टंप क्या होता है। चलें जी, so 1 2 3 4, 4 words and 4 pictures. Vocabulary सबको समझ आ गई? ऑलराइट, अब हम बात करने वाले हैं Reading की। Exercise number 2, read the story and answer the question, what happened in the two cricket matches. Alright, ये जो क्वेश्चन यहाँ पे बच्चों मैंने लिखा है, ये आपकी बुक में आपकी स्टोरी से पहले लिखा हुआ है। आपने क्या करना है, जल्दी से इस वीडियो को करना है पॉज, रीड करके आनी है स्टोरी वापस miss ridah के पास। वेल डन स्टूडेंट्स, तो अब आपको पता चल गया ना कि स्टोरी में जो इवेंट्स किस तरह हो रहे हैं, टिम के साथ जो जो हैपनिंग्स हुई क्रिकेट मैच से रिलेटेड, वो सब आपको पता चल गई। वेरी गुड, अब हम आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का, what happened in the two cricket matches. दो जो क्रिकेट मैचेस हुए थे उसमें क्या हुआ था, टिम के बारे में बताना है कि टिम के साथ क्या हुआ था। Exactly, Tim got really hurt in the first match but he participated in the other match after 6 months, यानी 6 महीने बाद जो दूसरा मैच हुआ था उसमें उसने पार्टिसिपेट किया और उसने क्या किया, ही स्कोर्ड 2 सेंचुरीज। उसने क्या किया, 2 सेंचुरी, दो दफा 100-100 रन बनाए, ठीक है। सो ये सारी बातें हो गई स्पोर्ट्स से रिलेटेड और क्रिकेट से रिलेटेड, और हमने बता दिया कि टिम की लाइफ में वो जो स्पेशल क्रिकेट मैच हुआ था वो कैसे हुआ था और उससे टिम ने जिंदगी में क्या सीखा। तो बच्चों यहाँ तक की बात आपको समझ आ गई, Reading भी कर ली। अब हम करने वाले हैं कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन एंड आंसर्स, तो चलिए उसको स्टार्ट करते हैं।
ऑल राइट, तो एक्सरसाइज नंबर 3 हमारे पास है, read the story again and answer these question in your notebook. अब आपने क्या करना है, अपनी नोटबुक के अंदर आपने सिर्फ मेरे साथ आंसर्स नोट करने हैं। No need to write the questions, ठीक है। मैं आपके लिए काम इजी कर देती हूँ, क्वेश्चंस ना लिखें, आप सिर्फ क्वेश्चंस के नंबर देके आंसर्स को अपनी नोटबुक में ट्रांसक्रिप्ट करते जाएं। ऑलराइट, तो फर्स्ट क्वेश्चन है, why was the first day in the story a happy one? अब जब हमने स्टोरी पढ़ी थी टिम के बारे में, वहां पर लिखा हुआ था the first day in the story was the happy one. Why? आइए लिखते हैं answer. The first day of the story और in the story was a happy one because who was excited? Exactly, because Tim was super excited, excited, all right, for the cricket matches. ठीक है, all right, this is answer number 1. What hit Tim's legs? Tim की टांगों में क्या लगा था? क्या एक्सीडेंट कैसे हुआ था? Let's write the answer. Tim got hit by a biker. उसको एक बाइकर ने हिट किया था and he hurt his leg by bumping, मतलब बम्प का मतलब जोर से टकराना, bumping himself to a brick wall. Alright, okay जी, क्या किया था? He got hit into a brick wall और उससे क्या हुआ था, उसकी लेग हर्ट हो गई थी, टांग पे चोट लग गई थी। Number 3, what phrases does Tim use to describe his feelings after the accident? अब ये जो एक्सीडेंट हो गया था उसके बाद क्या वर्ड्स उसने ऐसे बोले थे? एक फ्रेज बोला था, रिमेम्बर? आइए उस फ्रेज को लिखते हैं। He said, अब जो फ्रेज होगा उसको हम कैसे लिखेंगे? एग्जैक्टली, हम लिखेंगे डायरेक्ट स्पीच के साथ, ऑलराइट, इन्वर्टेड कॉमास में। Sometimes, sometimes life hits you in the face when you don't expect it. Full stop and commas closed. Sometimes life hits you in the face when you don't expect it. यानी जब आपको बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहे आप किसी चीज को कि भाई अब तो सब चीजें अच्छी अच्छी होने वाली हैं, पर एकदम से क्या होता है, लाइफ टेक्स अ टर्न, बिल्कुल ही कुछ ऑपोजिट हो जाता है और आपको चोट लग जाती है और आपके जो प्लान्स होते हैं वो वहीं के वहीं रह जाते हैं। सो, इस तरह के पॉइंट पे टिम भी था। तो टिम ने क्या कहा उस time, the phrase that he used was sometimes life hits you in the face when you don't expect it. Alright, okay ji, number 4, did Mister Imran the coach usually use a lot of words और not? So mister Imran के बारे में कितनी बातें लिखी हुई हैं आप देखें उस स्टोरी के अंदर, बहुत ज्यादा बातें हैं नहीं, he was not much of a talkative person. हम लिखते हैं मिस्टर इमरान, सिंपल आंसर लिखते हैं। Alright, Mister Imran the coach, okay, did not, did not speak much. बस उन्होंने क्या किया जी, he did not speak much, बहुत ज्यादा बात नहीं करते थे। But what did he use to do, he was very rough and tough, और वो चाहते थे कि जिन लोगों को वो ट्रेन कर रहे हैं वो अच्छी तरह से ट्रेन हो जाए, ना कि वो उनके साथ लीनियंट हो जाए। जैसे होता है ना, टीचर हमारे साथ लीनियंट हो जाती है तो हम बस फिर गलत काम करने लग जाते हैं। एग्जैक्टली। तो यहाँ तक हो गए 4 क्वेश्चन के आंसर्स बिल्कुल कंप्लीट। आइए बाकी के आंसर्स को सॉल्व करते हैं बच्चों, जल्दी से इसको कंप्लीट करते हैं ताकि हम एक और एक्सरसाइज को सॉल्व कर सकें। Alright, question number 5 is what kind of things does a wicket keeper has to do? और जो विकेट कीपर होता है उसको क्या करना होता है? A wicket keeper, a wicket keeper has to stand near, or you can write close, closer to the wickets and sometimes, sometimes doesn't. कभी उसको विकेट कीपर को क्या करना पड़ता है, विकेट्स के बहुत पास खड़ा होना पड़ता है। क्या करने के लिए, मैंने आपको बताया था, विकेट्स को सेव करने के लिए, कैच पकड़ने के लिए। लेकिन sometimes he stands farther away from the wickets. कभी-कभी क्या होता है, वो विकेट से थोड़ा दूर भी खड़ा हो जाता है। ऐसे ही हमारी Reading की इस पूरे पैसेज में लिखा हुआ था। I hope आपने इसको भी पढ़ा होगा। Alright, okay, question number 6, who ran between the wickets when the writer was batting? अब जो राइटर है यानी टिम जो है, टिम जब बैटिंग कर रहा था उस टाइम पे रन्स लेने के लिए कौन जा रहा था? Was he the runner himself या कोई और था runner? Exactly, there was a runner. So हम लिखते हैं यहाँ पे a runner was taking runs as the batsman, जो कि हमारा राइटर है, batsman was standing there. क्या हो गया, जो बैट्समैन है वो वहां पे खड़ा होके वेट कर रहा था। He could not run, पता है उसकी टांग में चोट लगी हुई थी ना, तो he could not run, तो उसने क्या किया, अपनी जगह एक रनर को भेज दिया। All right, number 7, why was the last game that he described was a happy one? जब वो लास्ट गेम थी जिसमें उसने डबल सेंचुरी स्कोर की थी, why was this game a happy one? क्यों कहा था हमारे राइटर ने कि वो वाली गेम उसको बहुत अच्छी लगी, क्यों? Let's write the answer. He thought, he described the last game as a happy one because he scored double century and double century मैंने आपको बताया था ना 200 runs होते हैं, सेंचुरी 100 रन को कहते हैं, हमने डिस्कस किया था। And dismissed, dismissed a sixer. All right. Number 8, what did the writer learn from the coach? What was the very last sentence? हमारी Reading पैसेज का सबसे लास्ट सेंटेंस क्या था? Let's write it here. The coach told me. अब हम क्या करेंगे, फिर लिखेंगे उसको सेमीकॉलन्स के बाद जैसे बुक में लिखा है same, never feel sorry for yourself. कभी भी आप अपने बारे में क्या करें, अपने बारे में इस तरह की फीलिंग ना लाएं कि हमसे तो कुछ भी नहीं हो सकता, अब तो हम हार मान गए, ऐसा नहीं होता। You should never feel that way, okay? यही बातें हमें हमारे राइटर ने इस स्टोरी से सिखाई हैं और यही बात टिम ने सीखी और उसने कभी भी हार नहीं मानी, ही नेवर गिव अप। और उसने क्या किया, he still played the cricket. So that's the story for today, that's the moral. यहाँ तक बच्चों क्वेश्चन आंसर्स होते हैं बिल्कुल कंप्लीट। अब हम बात करने वाले हैं last exercise of the day जो कि है कंप्लीटिंग द इनकम्प्लीट सेंटेंसेस। तो आइए उसको सॉल्व करते हैं।
ऑल राइट स्टूडेंट्स, तो लास्ट एक्सरसाइज करते हैं आज की, जो कि है exercise number 4। Complete the sentences with words from the story. अब अब बच्चों यहाँ पर जो 7 सेंटेंसेस मैंने लिखे हैं, आपकी बुक में भी ये 7 सेंटेंसेस जहां जहां लिखे हैं, हर ब्लैंक से पहले एक लेटर दिया गया है। वो लेटर क्या है हमारा? क्लू वर्ड है। एग्जैक्टली हमें क्या पता चल जाएगा जब हम ये सेंटेंस पढ़ेंगे, इसको रीड करेंगे, तब हमें समझ आएगा जो ये एक लेटर दिया गया है ना, इस लेटर से हमें क्या समझ आएगा कि ओ ये वर्ड तो मुझे पहले से पता है, तो आप जल्दी से उस वर्ड के स्पेलिंग्स लिख देंगे। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। 1, the leader of a cricket और a hockey team is called a dash. Exactly, the word we are looking for is captain. Alright, okay. Number 2, 100 runs for your cricket team is called a dash. अभी मैंने बताया 100 runs क्या होते हैं? Century. Very good, century. Okay. 3, in cricket two people who जज the game are called dash. Umpire. Very good. Okay ji, umpire हो गया। Alright. Number 4, a person who teaches players how to practice is called a dash. A person who teaches. What was the title of Mr. Imran? Mr. Imran का क्या टाइटल था? कोच। एग्जैक्टली. तो हम लिखते हैं यहाँ पर coach. Alright. Number 5, I play cricket with several dash from my school. Several B. Boys. Very good. See, it's easy. हमने पहले भी इसको पढ़ा है तो हमें पता है कि कौन सा वर्ड यहाँ पे लिखना है हमने। Number 6, when you hit the ball with your bat, that is called a dash. क्या बताया था मैंने? बैट्समैन क्या करता है, जब बॉल आता हुआ देखता है तो उसको क्या लगाता है? एक शॉट। वेरी गुड। तो एस लिखा है यहाँ पर, हम लिखते हैं H O T shot. The batsman is out if someone from the other side dash. Someone from the other side, वो जो विकेट कीपर होता है वो क्या करता है, अगर वो कैच कर ले तो क्या होता है उस टाइम पे? Exactly, someone from the other side catches, मतलब कोई कैच कर ले बॉल को, catches. All right, so students यहाँ तक हो जाती है आज की एक्सरसाइज बिल्कुल कंप्लीट। आपका काम क्या है, आपने क्या करना है, इस एक्सरसाइज को अपनी बुक पे सॉल्व करना है। यहाँ तक तो होता है लेसन नंबर 3 बिल्कुल कंप्लीट। बच्चों आज का लेसन देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले लेसन में जो कि होगा लेसन नंबर 4, और उसके बाद हम करेंगे लेसन 5 और करेंगे यूनिट नंबर 12 को बिल्कुल complete. Thank you so much for watching today's lesson. अल्लाह हाफिज।